Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. आज मेरे सामने जो टॉपिक है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, उसका नाम है SAARC. ओके, शॉर्ट फॉर्म है। फुल फॉर्म अगर मैं SAARC का आपको बताऊं, एक ग्रुप है that is South Asian Association for Regional Cooperation. Okay, अब ये ग्रुप इंपॉर्टेंट क्यों है? सबसे पहले तो मैं बता दूं, इंडिया जो है, याद रखना आपको, इसका मेंबर है, SAARC का इंडिया मेंबर है। ओके, इसलिए ग्रुप इंपॉर्टेंट भी है। अभी ग्रुप में कितने मेंबर्स हैं, क्या इसका एजेंडा, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बता दूं, ये एक रीजनल इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, याद रखिए, मतलब गवर्नमेंट के बीच में एग्रीमेंट करके ये एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई है। ओके, और याद रखिएगा किस ग्रुप, किन कौन सी कंट्रीज इसमें South Asian nations जो हैं वो उन्होंने मिलकर एक ग्रुप बनाया हुआ है। तो आप सोचेंगे इसका एम क्या होगा, वो भी मैं डिस्कस करता हूँ, बट थोड़े पहले बेसिक्स देख लेते हैं। ये स्टैब्लिश हुआ था, याद रखिएगा, एट दिसंबर 1985 में, और स्टैब्लिश हुआ था बांग्लादेश ढाका में। तो ढाका में ये स्टैब्लिश किया गया, इस ग्रुप को, SAARC को स्टैब्लिश किया गया, और इसका हेडक्वार्टर जो है वो नेपाल में है, काठमांडू। तो कंफ्यूज मत होइएगा, ये स्टैब्लिश ढाका में किया गया है बांग्लादेश में, बट इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नेपाल काठमांडू में। इंडिया इसका मेंबर है, मैंने आपको बताया, इसमें टोटल एट मेंबर्स हैं। पहले जब ये बना था तब सेवन मेंबर्स ही थे। एट्थ मेंबर जो है, जो अफगानिस्तान है, वो 2007 में इस ग्रुप को ज्वाइन करता है। उस टाइम पे 2007 में अगर मैं बात करूं तो अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट तो जो थे हमीद कराजी थे, रिमेंबर हमीद कराजी उस टाइम पे प्रेसिडेंट, अभी तो तालिबान का रूल चल रहा है, आपको पता होगा। तो उस टाइम पे ये ज्वाइन हुआ था एट्थ मेंबर। तो स्टार्टिंग में इसके सेवन ही मेंबर्स थे। तो एट मेंबर्स हम देख लेते हैं कौन कौन से। इंडिया है, बांग्लादेश है, इंडिया उसके आसपास की नेबरिंग कंट्रीज है वही है, याद रखिएगा। भूटान है, मालदीव्स है, नेपाल है, पाकिस्तान है, श्रीलंका है एंड अफगानिस्तान जो लास्ट ज्वाइन हुआ। याद रखिए इसमें दो फेमस कंट्री, चाइना जो आपकी नेबर है और म्यांमार, वो इसके मेंबर्स नहीं है। तो कंफ्यूज मत होइएगा कि चाइना और म्यांमार कहीं ऑप्शन में आपसे पूछे तो आप आंसर लगा दो, वो इसके मेंबर नहीं है। तो टोटल कितने मेंबर्स हो गए? एट मेंबर्स हो गए। अब अगर हम आगे बात करें, कोई इन्होंने कुछ बड़ा काम किया तो बहुत सारे इन्होंने काम किया, उसको डिस्कस करेंगे। बट उससे पहले क्या देखिए, SAARC सैटेलाइट लॉन्च किया गया था। पूछा जाता है SAARC सैटेलाइट कब लॉन्च किया गया था, आंसर याद रखिएगा 2017 में। तो जब आपके प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आ चुके हैं इंडिया में, तभी उस टाइम पे SAARC सैटेलाइट लॉन्च किया गया था। Of course for the benefits of South Asian nations. Okay, next अगर देखा इसमें सेक्रेटरी जनरल होता है। पहले सेक्रेटरी जनरल जो थे, याद रखिए, बांग्लादेश के थे, इनका नाम था अब्दुल हसन। आपने देखा मीटिंग भी मैंने बताया वहीं पर स्टैब्लिश हुई थी, ढाका में ही स्टैब्लिश किया गया, तो, तो वहीं इसके फर्स्ट सेक्रेटरी जनरल भी बने। करंट में अगर सेक्रेटरी जनरल हम पूछें, चेंज होते रहेंगे, बट अभी जो सेक्रेटरी जनरल है वो मैं बता देता हूँ कौन है, वो श्रीलंका से है। नाम से पता चला है वीराकून, नाम श्रीलंका ही लग रहा है। अगर आप क्रिकेट देख, देखते हैं, श्रीलंकन प्लेयर्स के नाम सुनते हैं तो आपको समझ में आ रहा होगा श्रीलंकन ही है। ओके, तो फर्स्ट मार्च 2020 से ऑफिस में है। ऑफकोर्स ये चेंज होते रहेंगे, बट अभी ये प्रेजेंट सेक्रेटरी जनरल है। ओके, तो ये तो था कुछ SAARC के बारे में बेसिक चीज़ें। बट एक और इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है कि SAARC की पहली समिट कहाँ हुई? तो पहली समिट ऑफकोर्स जब ढाका में स्टैब्लिश हुआ था, तो पहली समिट 1985 में याद रखिए ढाका में ही स्टैब्लिश की गई थी। तो ये तो ठीक है, ढाका में ही इसकी पहली मीटिंग हुई। उसके बाद जो लेटेस्ट मीटिंग है वो मैं बता दूं 2014 में हुई।
याद देखिए प्राइम मिनिस्टर मोदी थे उस टाइम पे इंडिया में आ चुके थे। और लास्ट मीटिंग देख सकते हो, उसकी मैंने फोटो भी लगाई हुई है। एटीन्थ saarc summit थी जो 2014 में हुई, रिमेंबर। उसके बाद अभी तक कोई समिट ही नहीं हुई है इसकी, मतलब ये एक तरीके से डॉर्मेंट ग्रुप बन गया है, एक्टिव नहीं रहा अब। ओके, क्या रीजन है उसको डिस्कस करूंगा मैं आपके सामने, बट याद है कि 2014 के बाद इसकी समिट नहीं हुई। पाकिस्तान में होनी थी, आपको पता है इंडिया पाकिस्तान के क्या इश्यूज चल रहे हैं उसके से, और पाकिस्तान इसका मेंबर है तो इंडिया इस ग्रुप को एक्टिव भी नहीं रखना चाहता। ओके, तो कुछ रीजंस मैं आपको डिस्कस करूंगा, क्या इसका सिग्निफिकेंस है, क्या क्यों ये डॉर्मेंट बना हुआ है, एक्टिव ग्रुप क्यों नहीं है, उसको भी डिस्कस करेंगे। बट लास्ट समिट याद देखिए 2014 के बाद समिट नहीं हुई है इसकी। ओके, और आप सोचो 2014 में कहाँ हुई थी समिट, जो लास्ट समिट थी वो हुई थी काठमांडू में, याद रखिएगा। तो नेपाल में इसकी लास्ट समिट हुई, उसके बाद बात होती रही बट समिट नहीं हुई है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर हम इसके ऑब्जेक्टिव्स की बात करें, मैंने आपको बताया कि साउथ एशियन नेशंस है, उसके आपस में सारी कंट्रीज मिलके डेवलपमेंट करें, वहाँ के लोगों का, इंफ्रास्ट्रक्चर का, मतलब हर चीज़ इसका ऑब्जेक्टिव्स आप देखेंगे हर एरिया में इंटरफेयर करता है। मैं एरियाज भी बताऊंगा किस एरिया में SAARC इंटरफेयर करता है, किन एरियाज में डेवलपमेंट की बात करता है, ऑल एरियाज में आपको अगर ओवरऑल बताऊं तो। तो अभी ऑब्जेक्टिव्स देख लेते हैं। देखिए मैंने बताया जो साउथ एशियन लोग रह रहे हैं उनके वेलफेयर की बात करने की, उनकी वेलफेयर किस तरह प्रमोट हो उसकी बात करता है, उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ कैसे प्रमोट हो, आपस में हम कंट्रीज जो है आपस में एग्रीमेंट्स करें, है ना, ट्रेड बढ़ाएं, जिससे ऑफकोर्स हर इंसान जो साउथ एशियन नेशन लोग हैं उनको बेनिफिट्स हों। ओके, इकोनॉमिक ग्रोथ की बात करता है, सोशल प्रोग्रेस आपस में याद है पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट्स बढ़ें, कल्चर डेवलपमेंट हो साउथ एशियन रीजन में, ठीक है, लोगों को अपॉर्चुनिटीज मिले, उनकी जो उनका पोटेंशियल है वो फुल उस तरह यूज कर सके, मतलब एक तरीके से डेवलपमेंट की बात करता है इन एवरी फील्ड। ठीक है, नेक्स्ट अगर ऑब्जेक्टिव की बात करें तो promote and strengthen collective self reliance, हम खुद से अपने प्रोडक्ट्स बनाएं, हम बाहर की कंट्रीज पर इतना डिपेंडेंट होते हैं, तो आपस में अगर मान लो किसी के पास कोई कमी है, किसी के पास हेल्प कर सकता है वो, तो आपस में एग्रीमेंट्स करें और एक दूसरे को हेल्प करें, इसमें कंट्रीज क्या हो सके, सेल्फ रिलायंस हो सके South Asian nations. Okay, mutual trust की बात करता है। ओके, अंडरस्टैंडिंग एप्री याद रखिए appreciation of others problem, of one से अनदर प्रॉब्लम, दूसरे के यहाँ कोई डिजास्टर आ गया या कोई इश्यूज चल रहे हैं तो आप उसमें हेल्प करें, तो एक तरीके से कंट्रीब्यूट करने की बात करता है कि हमें दूसरों की प्रॉब्लम्स को भी अंडरस्टैंड करना पड़ेगा जो साउथ एशियन नेशंस हैं। ओके, कोलैबोरेशन की बात करता है, एक दूसरे की म्यूचुअल असिस्टेंस हेल्प करने की बात करता है, चाहे वो इकोनॉमिक फील्ड हो, सोशल फील्ड हो, कल्चरल, टेक्निकल, साइंटिफिक, किसी भी फील्ड में आपको आपस में नेशंस को याद रखिए प्रमोट करना है, एक तरीके से असिस्टेंस हो आपका, एक तरीके का एक्टिव कोलैबोरेशन हो between the countries. Okay, next अगर बात करें तो cooperation with developing countries, other developing countries के साथ ये SAARC के ग्रुप बन के अदर कंट्रीज के साथ डील करे। <coughs> जैसे अगर मैं बात करूं सिंगल कंट्री अगर डील करती है उसका अलग रोल होता है, लेकिन अगर आप ग्रुप में सारी कंट्रीज मिलके अगर किसी डेवलपिंग कंट्री से या किसी से भी एग्रीमेंट करेंगे तो ऑफकोर्स आपका एग्रीमेंट भी बेटर होगा। ओके, तो उससे कॉपरेशन भी बेटर एस्टैब्लिश हो सकेगा। प्लस आपस में एक दूसरे को सपोर्ट करना इंटरनेशनल फोरम्स में, चाहे वो यूएनओ हो, वहाँ पर एक दूसरे की बात को रखना। बट आप देखते हैं इंडिया पाकिस्तान तो आपस में ही लड़ते रहते हैं। ओके, तो यहाँ पे तो जो लिखा वो मैं आपको बता रहा हूँ, कॉमन इंटरेस्ट हो, एक दूसरे की उसमें हेल्प करना, इंटरनेशनल फोरम्स में हेल्प करना। ओके, एक दूसरे को कॉपरेट करना, ठीक है, जो भी इश्यूज आए तो साउथ एशियन नेशंस को एक साथ रख के वहाँ पर उन बातों को रखना, मतलब एक तरीके से आप देख रहे हैं एशियन के जो, सॉरी, जो आपके SAARC के ऑब्जेक्टिव्स हैं वो भी डेवलपमेंट की बात कर रहे हो साउथ एशियन नेशंस की। ओके, SAARC का एक इंपॉर्टेंस भी बहुत अच्छा है। देखिए आप जो नेशंस देख रहे हैं इंडिया के आसपास, उनकी कॉमन प्रॉब्लम मुझे दिखती है। क्या कॉमन प्रॉब्लम है? देखिए ये सारे saarc nations आप देखेंगे पॉवर्टी एक इशू रहा है, इलिटरेसी, माल न्यूट्रिशन, डिजास्टर्स आते रहते हैं यहाँ पर, ओके, जैसे साइक्लोन वगैरह आपने देखा होगा, इंटरनल कन्फ्लिक्ट्स होते रहते हैं between the countries, okay, religion की वजह से भी आपने कन्फ्लिक्ट्स होते हैं, इंडस्ट्रियल टेक्नोलॉजिकल बैकवर्डनेस है, इतना टेक्नोलॉजिकली डेवलप नहीं है, ओके, जीडीपी भी इतनी ठीक है, इंडिया की जीडीपी अच्छी है बट स्टिल बाकी कंट्रीज की हम बात करें तो उतनी अच्छी जीडीपी भी नहीं है, पुअर सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस हैं, ओके, प्लस अगर आप देखिए स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग उतना बेटर नहीं जितना डेवलप्ड कंट्रीज का है। तो एक तरीके से कॉमन प्रॉब्लम्स है, अगर कॉमन प्रॉब्लम्स है तो कॉमन सोल्यूशन भी हो सकता है। तो आपस में अगर कॉपरेशन किया जाए तो हम इस कॉमन प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी निकाल सकते हैं। तो एक कॉमन सोल्यूशन निकाला जाता है, निकाला जा सकता है इस ग्रुप पे जाकर। जो SAARC का एक इंपॉर्टेंस ये तो सबसे ज़्यादा है कि कॉमन प्रॉब्लम्स है और उसका एक कॉमन सोल्यूशन आफ्टर कॉपरेशन के साथ आप बना सकते हैं। ओके, अब मैंने आपको इसके एरिया ऑफ कॉपरेशन देखिए मैंने लास्ट में तो लिख दिया अदर्स एटसेट्रा, इतने सारे एरिया में वर्क करा। आप देखिए ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट हो, टूरिज्म हो, एग्रीकल्चर हो, एनवायरनमेंट हो, डिजास्टर हो, economic, trade, social affair, poverty alleviation, energy, transportation, science and tech, education, security, मतलब हर एरिया में एग्रीमेंट्स करते हैं और उसके कॉपरेशन की बात करते हैं between the South Asian countries. Okay, तो बहुत सारे एरियाज में वर्क कर रहे हैं। ओके, अगर इसके ऑर्गन्स की बात करूं मैं SAARC के, ओके, तो मैंने बताया एक मीटिंग होती है, तो ऑर्गन्स में बात करें तो पहला है meetings of the head of the state, जो हेड है स्टेट के, याद रखिए उनकी मीटिंग्स होती है। जैसे मैंने बताया 2014 में मीटिंग हुई तो उसके बाद तो मीटिंग ही नहीं हुई। ओके, तो जनरली लिखा है मीटिंग्स जो होती हैं समिट लेवल होते हैं, कंट्रीज की मीटिंग होती है, अलग अलग प्लेसेस में मीटिंग होती रहती है। लास्ट काठमांडू नेपाल के बाद कहीं मीटिंग नहीं हुई है। जनरली याद रखिए एनुअल बेसिस में होती है, बट 2014 के बाद कोई मीटिंग नहीं हुई है। ओके, प्लस इसकी एक स्टैंडिंग कमेटी भी होती है फॉरेन सेक्रेटरीज की। ये क्या करती है, जो स्टैंडिंग कमेटी है याद रखिएगा ये ओवरऑल मॉनिटर करती है और कोऑर्डिनेशन का रोल करती है। जो प्रायोरिटीज़ हैं, पहले किन एरियाज में वर्क करना चाहिए उसको प्रायोरिटीज़ को डिसाइड करती है, रिसोर्सेज जो भी इनके पास फंड्स होंगे, किस तरह आपस में एग्रीमेंट करके हम इस, फॉर एग्जांपल कोई ट्रेड एग्रीमेंट है या कोई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है, किस तरह वर्क कर सकते हैं, किस तरह लोन ले सकते हैं वर्ल्ड बैंक से, आईएमएफ से, एशियन डेवलपमेंट बैंक से, उन सब एरियाज में रिसोर्सेज किस तरह आ सकते हैं, प्रोजेक्ट्स को किस तरह एक्टिव कर सकते हैं, फाइनेंस कैसे कर सकते हैं, ये सारा काम किसका रहता है, ये स्टैंडिंग कमिटीज का रहता है, जिसमें foreign secretaries, standing committee of foreign secretaries. Okay, next अगर देखा इसका एक secretariat भी है, ओके, जिसका काम क्या है, ऑफकोर्स कोऑर्डिनेट और मॉनिटर करना, जो भी SAARC इनिशिएटिव्स ले रहा है, मीटिंग्स हो रही है, डिसाइड करा है ये काम करना है, उसको मॉनिटर करना, कोऑर्डिनेट करना, उसके लिए secretariat बना हुआ है। एक तरीके से saarc countries जो उनके आपस बीच में कोऑर्डिनेशन रहे, रिमेंबर कम्युनिकेशन बेटर रहे, ओके, प्लस SAARC का इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जैसे यूएनओ है उनके साथ भी बेटर कोऑर्डिनेशन हो, वो सब ये सेक्रेटरिएट करता है। ऑफकोर्स सेक्रेटरिएट में सेक्रेटरी जनरल भी होता है जिसका टेन्योर थ्री इयर्स का होता है। मैंने अभी उसका नाम भी आपको बताया, प्रेजेंट में सेक्रेटरी जनरल कौन है, तो उनका थ्री ईयर का टेन्योर होता है। रिमेंबर सेक्रेटरिएट में आपको सेक्रेटरी जनरल्स मिलेंगे, डायरेक्टर्स होंगे, सेवन डायरेक्टर्स होते हैं और बहुत सारा जनरल स्टाफ भी होता है। ओके, तो एक तरीके से ऑर्गन्स की अगर बात करें तो तीन ऑर्गन मैंने आपके सामने डिस्कस किया, सेक्रेटरिएट है, एक स्टैंडिंग कमेटी है और एक एनुअल लेवल की समिट होती है। ओके, अब मेन इशू में आते हैं कि SAARC की सिग्निफिकेंस क्या है और इंडिया में 2014 के बाद ये मीटिंग्स क्यों नहीं हुई, क्यों ये ग्रुप डॉर्मेंट रह गया। तो पहले तो इंपॉर्टेंस देख लेते हैं, फिर मैं कंक्लूड भी करूंगा। तो देखिए सिग्निफिकेंस की अगर मैं बात करूं, क्यों इंपॉर्टेंट है SAARC इंडिया के पर्सपेक्टिव से हम डिस्कस करें तो इंपॉर्टेंट इसलिए है जियो स्ट्रैटेजिक सिग्निफिकेंस। आप देखिए इंडिया की सारी नेबरिंग कंट्रीज की मेंबर्स हैं, ठीक है, और अगर आपकी नेबरिंग कंट्रीज अगर इसकी मेंबर्स हैं तो उनके साथ अगर आप कॉपरेशन बना के रखेंगे तो आपके लिए बेटर है, क्योंकि देखिए यहाँ पे चाइना मेंबर नहीं है और चाइना के साथ आपके कितने इश्यूज हैं। और चाइना क्या कर रहा है, अपना एक इनिशिएटिव चला रहा है, one belt one road initiative, O B O R initiative, जिसके थ्रू वो हर कंट्रीज के साथ ट्रेड एग्रीमेंट्स कर रहा है। और आपको पता है ट्रेड एग्रीमेंट करके उन कंट्रीज को अपने पे डिपेंडेंट कर लेता है, जैसे पाकिस्तान को किया, श्रीलंका को किया। इससे इंडिया के लिए हार्म है, क्योंकि ये कंट्रीज फिर क्या हो जाएंगी, टर्मोइल हो जाएंगे, यहाँ पे इश्यूज आ जाएंगे, क्योंकि जब इकोनॉमिकली इतने बुरे हाल होंगे, इन्फ्लेशन होगा, तो ऑफकोर्स सिक्योरिटी के इश्यूज होंगे इंडिया के लिए, क्योंकि सारे इंडिया की बॉर्डर कंट्रीज हैं। ओके, तो इंडिया अगर इन ग्रुप्स को एक्टिव रखता है तो ऑफकोर्स ये चाइना की जो इनिशिएटिव्स हैं, O B O R initiative जो इंडिया की नेबरिंग कंट्रीज में एक्टिव हो रहे हैं, ओके, इंडिया उसको काउंटर कर सकता है, ठीक है। आपस में एग्रीमेंट्स करें एक्सेप्ट चाइना, तो चाइना इसका मेंबर नहीं रहेगा तो इंडिया के लिए बेटर रहेगा। तो जियो स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस तो है SAARC की। दूसरा देखें रीजनल स्टेबिलिटी, मैंने बताया ना अगर म्यूचुअल कॉपरेशन होगा, इकोनॉमिक, देखिए अगर वॉर को आपको रोकना है ना किसी कंट्रीज के बीच में तो आप इकोनॉमिक कॉपरेशन कर लीजिए, क्योंकि देखिए अगर वॉर वो करेगा नहीं, सोचेगा अरे यार ये इकोनॉमिकली मैं इन पे बहुत डिपेंडेंट हूँ तो वॉर नहीं कर सकता, तो ऑफकोर्स एक सिक्योरिटी मिल जाती है आपको। तो ऑफकोर्स याद रखिएगा रीजनल ऑर्गेनाइजेशन आपस में म्यूचुअल ट्रस्ट होगा, कॉपरेशन होगा, जिससे क्या होगा, ऑफकोर्स जो इंटरनल डिस्प्यूट्स होंगे, सॉरी इंटरनल बोल रहा हूँ, जो बायलेटरल डिस्प्यूट्स होंगे वो यहाँ पर रिजॉल्व भी कर सकते हैं आप, ओके। और इससे क्या होगा, एक रीजन में साउथ एशियन नेशन में स्टेबिलिटी भी आएगी, ओके। तो ये एक इंडिया के लिए बेटर रहेगा। ग्लोबल लीडरशिप रोल, इंडिया आपको बताओ सबसे बड़ी कंट्री है, इकोनॉमिकली भी, मिलिट्री पर्सपेक्टिव से भी और हर पर्सपेक्टिव से, ओके। तो इंडिया को एक तरीके से यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म मिल रहा है शो करने का कि देखो यहाँ पर हम किस तरह साउथ एशियन नेशंस को इतना अच्छा ग्रुप चला रहे हो, इंडिया एक की रोल की तरह वर्क कर रहा है, तो इंडिया की एक इमेज वर्ल्ड में अलग डेवलप हो जाएगी। इंडिया ये बता सकता है मैं किस तरह एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटीज पे वर्क कर रहा हूँ, ओके। तो ये भी एक इंडिया को एक एज अ बिग ब्रदर कहते हैं वैसे तो, बट इंडिया यहाँ पर अपने ग्लोबल लीडरशिप रोल दिखा सकता है कि मैंने यहाँ पर किस तरह अपने नेशंस को, आसपास के नेशंस को एक कॉर्पोरेशन की तरह रखा हुआ है, ओके। नेक्स्ट गेम चेंजर हो सकता है इंडिया की एक्ट ईस्ट पॉलिसी को, क्योंकि इंडिया आपको पता है जो साउथ ईस्ट एशियन नेशंस हैं, जिनको आप एशियान कहते हैं, उनका भी एक ग्रुप है एशियान, उनके साथ इंडिया साउथ एशियन नेशन और साउथ ईस्ट एशियन नेशंस याद रखिएगा, मतलब SAARC और एशियान के बीच में आपस में कोऑर्डिनेशन हो सकता है, और इसका कोऑर्डिनेशन होगा तो याद रखिए इंडिया का जो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है उसे बहुत बेनिफिट होगा, क्योंकि अगर ये कंट्रीज आपस में एग्रीमेंट करें एशियन कंट्रीज के साथ तो नॉर्थ ईस्ट के थ्रू ही ट्रेड वगैरह सबकी बात होगी, तो डेवलपमेंट हो जाएगा नॉर्थ ईस्ट का, रिमेंबर। तो मैंने बताया कि अगर South Asian economy South East Asian से, मतलब SAARC अगर एशियन इकोनॉमीज के साथ कोलैबोरेट करता है रिमेंबर, तो उससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, प्रॉस्पेरिटी होगी, डेवलपमेंट होगी, और इंडिया की एक्ट ईस्ट पॉलिसी भी बेटर हो सकेगी, और इंडिया का जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है वो भी डेवलप्ड हो सकेगा। ओके, तो ये भी SAARC को एक पूरी तरीके से आप एग्रीमेंट कर सकते हो कि इसके साथ पोटेंशियल है। ऐसी बात नहीं कि इन्होंने कोई इनिशिएटिव्स नहीं लिए हैं, SAARC में इनिशिएटिव्स लिए गए हैं। जैसे कि मैं दो इनिशिएटिव बताया तो आपको, SAARC एशियन यूनिवर्सिटी बनी हुई है, आप चाहे तो न्यू दिल्ली में जाके यूनिवर्सिटी को विजिट भी कर सकते हैं। तो इंडिया में साउथ एशियन यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश की गई थी कोविड के टाइम पर, कोविड नाइन्टीन इमरजेंसी फंड भी स्टैब्लिश किया गया था, जिसमें इंडिया ने टेन मिलियन डॉलर्स फंड देके वॉलंटरली कंट्रीब्यूशन करके इस इमरजेंसी फंड को बनाया था, रिमेंबर। ओके, तो कोविड इमरजेंसी फंड बनाया था, वॉलंटरली कंट्रीब्यूशन था, SAARC members यहाँ पर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं और एक दूसरे की जिसकी हेल्प की जरूरत होगी कोविड के टाइम पर वो यूज भी कर सकते हैं। तो इनिशिएटिव्स तो लिए गए हैं, सिग्निफिकेंस भी है, इनिशिएटिव्स भी लिए जा रहे हैं, तो क्यों इनकी मीटिंग्स नहीं हो रही है, क्यों ये डॉर्मेंट ग्रुप एक इनएक्टिव ग्रुप बन के बैठा हुआ है? तो क्वेश्चन क्या है, why SAARC has been dormant for recent years? अगर आप देखें प्राइम मिनिस्टर मोदी के आने के बाद इस ग्रुप को इतना एक्टिव गवर्नमेंट खुद ही ध्यान नहीं दे रही है इन ग्रुप्स को। ओके, क्यों इंडिया ऐसा क्यों कर रही है, इसका रीजन है। देखिए, पहला है lack of trust among the members. इसे पाकिस्तान मेंबर्स है, आप पाकिस्तान के साथ कॉपरेशन की बात कर रहे हो, ओके, पाकिस्तान के सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से बात कर रहे हो, कैसे कर सकते हो पाकिस्तान क्या, आप देखो किस तरह वो इंडिया पे इश्यूज क्रिएट करता रहता है, चाहे वो टेररिज्म के थ्रू हो, चाहे वो किसी अदर वे के थ्रू हो। तो जब म्यूचुअल ट्रस्ट ही नहीं होगा तो इन ग्रुप्स का एक्टिव होने का मतलब ही क्या है, इंडिया का ऐसा सोचना है। रिमेंबर, मैं आप देखिए ये प्रूफ भी हो जाता है, बहुत से फेलियर्स हुए SAARC में, इंडिया ने बहुत से इनिशिएटिव्स रखे बट पाकिस्तान ने उन प्रोजेक्ट्स को एक्सेप्ट करने से मना कर दिया। देखिए many failure of SAARC, lack of trust है अमंग द मेंबर कंट्री, आपस में मेंबर कंट्रीज के बीच में ट्रस्ट है, खासकर इंडिया पाकिस्तान के बीच में। ओके, और मैंने लिखा भी मोस्ट सिग्निफिकेंट जो है वो इंडिया पाकिस्तान ही है। रिमेंबर, एग्जांपल बताता हूँ, रिसेंटली टाइम पाकिस्तान ने कॉपरेशन नहीं दिखाया, जो भी इनिशिएटिव्स लिए गए SAARC में हम कंट्रीज को ऐसा करना चाहिए, पाकिस्तान ने कहा हम ये चीज़ नहीं करेंगे। तो जब एक्टिव ही नहीं होना चाहते हो आप तो क्यों इस ग्रुप पे इतना फोकस किया जाए। जैसे एग्जांपल में लिखा पाकिस्तान ने एक प्रोजेक्ट था remember SAARC motor vehicle agreement, उसमें पाकिस्तान ने कोई इंटरफेरेंस रोल प्ले करने से मना कर दिया। SAARC सैटेलाइट जो प्रोजेक्ट था उसमें रोल प्ले करने से मना कर दिया। तो पाकिस्तान खुद ही बहुत सारे प्रोजेक्ट्स को स्टॉल कर देता है। तो एक इससे ये समझ में आता है कि आपस में कंट्रीज के बीच में ट्रस्ट नहीं है, तो क्यों इस ग्रुप को एक्टिव रखा जाए। दूसरा, सिक्योरिटी का कॉपरेशन का बहुत बड़ा इशू है। आप देखिए जो इंडिया पाकिस्तान का रिलेशन है, पाकिस्तान जो याद रखिएगा सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, पाकिस्तान जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है, रिमेंबर जो वहां से टेररिस्ट इंडिया में आते हैं वो उनको काउंटर नहीं कर पा रहा, उनको रोक नहीं पा रहा है। ओके, जिसकी वजह से इंडिया को ऑब्स्टेकल्स फेस करने पड़ते हैं, इंडिया को बहुत से इश्यूज फेस करने पड़ते हैं सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से। और SAARC का ये एजेंडा ही है कि आपको सिक्योरिटी वाला आपस में एक दूसरे के कंट्रीज के साथ एग्रीमेंट करके आप एक दूसरे कंट्रीज को प्रोटेक्ट करें, बट पाकिस्तान ऐसा करता नहीं है। तो SAARC का ऑब्स्टेकल्स है कि सिक्योरिटी कॉपरेशन नहीं हो पा रहा है बेटर, याद रखिएगा क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हो रहा है पाकिस्तान के साथ। तो जब ये सब हो रहा है तो कैसे इंडिया इस ग्रुप को एक्टिव रखेगी।
ओके, कि हम यहाँ से आपको फ्री ट्रेड वगैरह दें और आप वहाँ से हमको बदले में टेररिज्म भेजें। ओके, तो ये एक इशू है जिसकी वजह से इंडिया इस पर एक्टिव नहीं रहती है। रिसोर्सेज की बात करें, saarc countries आपको पता है कितना पैसा है इनके पास, ठीक है, याद रखिए शॉर्टेज ऑफ रिसोर्सेज, पैसे ही नहीं है, वॉलंटरली कंट्रीब्यूशन क्या करना है, बहुत कम कंट्रीब्यूशन करते हैं, रिमेंबर, ठीक है। तो ये कुछ डेवलप कंट्रीज नहीं, डेवलपिंग कंट्रीज हैं, और इंडिया को छोड़ के बाकी कंट्रीज पर इतने फंड्स भी नहीं है कि वो यहाँ पर, श्रीलंका है देखिए क्या इकोनॉमिकल क्राइसिस है, पाकिस्तान है इसके मेंबर्स, तो ऐसी कंट्रीज मिलकर क्या ही रिसोर्स डेवलप करेंगी। ओके, तो रिसोर्सेज के भी बहुत ज़्यादा क्रंच है इसमें। अगला, इंडिया से भी डरते हैं, आपस की कंट्रीज को सोचनी है इंडिया कहीं बिग ब्रदर का रोल प्ले नहीं करे, क्योंकि आपको ही पता है इस ग्रुप में इंडिया जो है एक एसिमेट्री तो है, क्योंकि बाकी कंट्री कितनी छोटी है, बट इंडिया की बात करें तो उसकी ज्योग्राफी के देखिए बड़ी है कंट्री, इकोनॉमिकल देखिए, मिलिट्री स्ट्रेंथ देखिए, इन्फ्लुएंस देखिए ग्लोबल एरिना में, ऑफकोर्स इंडिया का ज़्यादा है, तो उनको लगता है कि इंडिया यहाँ पे एक बिग ब्रदर बन जाएगा, बड़ा भाई टाइप का, बाकी कंट्रीज को दबा देगा। ओके, तो ये जो बिग ब्रदर का पर्सपेक्टिव है बाकी कंट्रीज में फियर लाता है, और इसकी वजह से उनको लगता है कि जो इंडिया है वो हेगमनी क्रिएट कर लेगा इस रीजन में, और इंडिया जो चाहेगा फिर वो काम करेगा। इसलिए स्मॉलर नेबरिंग कंट्रीज जो हैं, याद रखिए, वो भी थोड़ा सा जो इनकी इनिशिएटिव्स होते हैं SAARC के, उसको रिलेक्टेंट शुरू करती है कि इंडिया का इनिशिएटिव होगा, क्यों करें। तो ये सब चीज़ें अगर आप देखें, सारे केसेस अगर देखा जाए, उसकी वजह से SAARC क्या हो गया, एक तरीके से इनएक्टिव ग्रुप हो गया है। ओके, बट अगर मैं और कुछ इश्यूज बताऊं, हाँ और भी इश्यूज हैं, जैसे लैक ऑफ कनेक्टिविटी। आप इन कंट्रीज के बीच में कनेक्टिविटी देख लीजिए, ट्रेड कैसे बढ़ेगा, एग्रीमेंट तो हो नहीं रहे और कनेक्टिविटी भी कितनी पुअर है। ओके, लैक ऑफ कनेक्टिविटी है मेंबर स्टेट्स के बीच में। ओके, वीकनेस है, यही तो SAARC का सबसे बड़ा वीकनेस है, क्योंकि अगर आपको ट्रेड करना है तो कनेक्टिविटी आपकी अच्छी होनी चाहिए, तभी तो आप यहाँ से कोई सामान भेज सकते हो एक दूसरे की कंट्रीज में, रिमेंबर। और जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेफिसिट है, जिस तरह रिसोर्सेज नहीं है इनके पास में, है ना, तो कनेक्टिविटी भी पुअर है और इनिशिएटिव्स नहीं लिए जा रहे हैं इसमें, ठीक है, एग्रीमेंट्स पे आपस में सारी कंट्रीज एक साथ नहीं आ रही हैं, तो ये सब की वजह से भी लैक ऑफ कनेक्टिविटी भी इस SAARC ग्रुप को इनएक्टिव रखती है। क्या मतलब हम SAARC को एक्टिव भी रख लें तो कनेक्टिविटी नहीं है बिटवीन द नेशंस, तो ट्रेड कैसे करेंगे। Okay, inadequate political will, political will नहीं है, जैसे मैंने बताया प्राइम मिनिस्टर मोदी के आने के बाद उनको लगता है पाकिस्तान इसका मेंबर है तो क्यों हम इस ग्रुप को एक्टिव करें, और इंडिया अदर बिग पावर्स के साथ इंक्लाइंड है, चाहे मैं रशिया की बात करूँ, यूएसए की बात करूँ, तो उसको लगता है ये आसपास की छोटी कंट्रीज के साथ क्या हम एग्रीमेंट करें, और खासकर पाकिस्तान जैसी कंट्रीज के साथ। ओके, तो इंडिया इसलिए इस ग्रुप को निग्लेक्ट भी करता है। ओके, तो ये सारे रीजंस थे इंडिया इसलिए इस ग्रुप को निग्लेक्ट कर रहा है, इनएक्टिव है ये ग्रुप। बट स्टिल कंक्लूजन अगर मैं बोलूंगा तो मेरा कंक्लूजन एक पॉजिटिव सेंस में ही रहेगा, क्योंकि देखो अगर वर्ल्ड वॉर टू की बात करें, वर्ल्ड वॉर टू आपको पता होगा फ्रांस और जर्मनी दोनों अपोजिट थे, ठीक है, रिमेंबर। बट मैंने लिखा भी इफ जियोपॉलिटिकल डायनेमिक्स, अगर आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू आप देखिए आज दोनों कितने अच्छे फ्रेंड हैं, ओके, अगर वही मैंने लिखा if geopolitical dynamics following world war second, world war second के बाद जियोपॉलिटिक्स डायनेमिक्स हुई, मतलब जिस तरह कंट्रीज एक दूसरे पर डिपेंडेंट हुई इकोनॉमिकली, Could allow die hard enemies, जो फ्रांस एनिमी, फ्रांस और जर्मनी जो आपस में बहुत ही कट्टर एनिमीज थे, ओके, उन्होंने आपस में मिलकर कॉपरेशन करके ग्रुप बना लिया यूरोपियन यूनियन, और जो इतना एक्टिव ग्रुप है, तो वाई नॉट रीजन कि इंडिया और पाकिस्तान भी अपने जियोपॉलिटिकल सिग्निफिकेंस की वजह से, डायनामिक्स की वजह से एक साथ आ जाएं। ओके, ऑफ कोर्स उसके लिए क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म तो पहले रोकना ही पड़ेगा, बट स्टिल किया जा सकता है। Okay, SAARC has a capacity to bring nations together. Of course nations आपस में पास आ सकते हैं, खासकर इंडिया पाकिस्तान के अगर इश्यूज रिजॉल्व हो जाएं तो, क्योंकि जैसे नेल्सन मंडेला ने भी कहा था, if you want to make peace with your enemy, अगर आपको अपने एनिमी के साथ पीस करनी है तो you have to work with your enemy, तो आपको अपने एनिमी के साथ काम करना पड़ेगा, then only enemy will become your partner. Okay, मैं यहाँ पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, तो ऑफकोर्स तभी कंक्लूजन हो सकता है। सो आई होप आपको समझ में आएगा क्यों SAARC इतना इनएक्टिव है। ओके, मैंने इसमें पूरा डिटेल आपको SAARC के बारे में बताया, ठीक है, और क्या सिग्निफिकेंट है, क्यों, अ, इन डॉर्मेंट रहा है इतने टाइम से, और क्यों इसको एक्टिव करने की ज़रूरत है। ओके, अगर आप मेरे कंप्लीट कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हो तो एक बार मेरे Application को ज़रूर डाउनलोड करो। नाम है Dewashish classes, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहाँ पर आपको मेरे सारे इंडिविजुअल कोर्सेज मिलेंगे, कंप्लीट कोर्सेज मिलेंगे, नोट्स भी आप चाहो तो ये मेरे हैंड रिटन नोट्स अवेलेबल हैं, एक बार उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, नोट्स का Sample चेक कर सकते हो। नोट्स पसंद आया तो अपने घर तक ऑर्डर भी कर सकते हो। याद रखिएगा कंप्लीट कोर्सेज अवेलेबल हैं, स्टेट सर्विसेज के यूपीएससी कोर्सेज अवेलेबल हैं, यहाँ पर हम आपको डिटेल में गाइडेंस के साथ पढ़ाते हैं, इंडिविजुअल कोर्सेज भी आप ले सकते हो, अदर एग्जाम प्रिपरेशन कर रहे हो तो कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। अ, अदर टॉपिक अगर आपके दिमाग में आपको डिफिकल्ट लगते हैं, समझने में दिक्कत आ रही है, कंटेंट नहीं मिल रहा है, तो आप हमको एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, हम उस वीडियो, उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। आपको अगर ऐसा कोई टॉपिक पे डाउट हो तो। ओके, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, जितना हो सके वीडियो को शेयर जरूर करते जाओ, इसमें बाकी लोग तक भी ये वीडियो पहुंचता रहे। इसका जो आपको पीडीएफ है वो मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे आपको अवेलेबल हो जाएगा। Thank you.